भारत ने एक के बाद एक तहलका शुरू कर दिया है। यूपीआई अब विदेशों में भी पहुँच गया है। जानेंगे किस तरीके से भारत का यूपीआई और गूगल के बीच हुए करार से भारत को एक बहुत बड़ा फायदा होने जा रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ सबसे बड़ी खबर, चाइना से अभी अभी दोस्ती हुई थी मालदीव को, पर मालदीव को एक बड़ा झटका दे दिया ईरान पाकिस्तान मामले में चाइना ने। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारतीय रिजर्व बैंक की तीन दिवसीय एमपीसी बैठक हुई और इस बैठक में बड़ी सारी चीजें निकल कर आई। आरबीआई गवर्नर दास ने दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी बन रहे भारत को लेकर कई सारे रुख सामने रखे और आपको बता दें उसी समय यूपीआई को लेकर तीन बड़े ऐलान किए गए और यूपीआई के जरिए कई सारी चीजों के सफल होने की उम्मीद रखी गई। और अब इस पे सबसे बड़ा फायदा क्या हो रहा है, स्क्रीन पर आर्टिकल देख सकते हैं। विदेश में भी गूगल पे यूजर्स यूपीआई पेमेंट करे कर सकेंगे। इस पहल से भारतीय यूजर जिस देश की यात्रा कर रहे हैं वहां की करेंसी में गूगल पे के जरिए पेमेंट कर सकेंगे। इसलिए Google India digital services out limited ने बुधवार को एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड के साथ एक समझौता किया। इस पहल के बाद गूगल पेटीएम फोन पे की कतार में शामिल हो गया है, जो विदेश में यूपीआई पेमेंट की सुविधा दे रहे हैं। इसका सबसे बड़ा फायदा उन लोगों को मिलेगा जो विदेश की रेगुलर यात्रा करते हैं, साथ ही विदेश में कारोबार करते हैं। टेक दिग्गज ने एक बयान में कहा कि एमओयू का उद्देश्य अन्य देशों में यूपीआई जैसी डिजिटल भुगतान प्रणाली स्थापित करने में सहायता करना होगा, जो निर्बाध वित्तीय लेन देन के लिए एक मॉडल देता है। इस पहल से सीमा पार वित्तीय आदान प्रदान सरल हो जाएगा। गूगल पे इंडिया के निदेशक दीक्षा कौशल ने कहा कि नियामक के मार्गदर्शन में गूगल पे एनपीसीआई और वित्तीय पारिस्थितिकी तंत्र के लिए इच्छुक सहयोगी रहा है। ये सहयोग भुगतान को सरल, सुरक्षित और सुविधाजनक बनाने की हमारी प्रतिबद्धता की दिशा में एक और कदम है। लक्ष्य विदेशी व्यापारियों को भारतीय ग्राहकों तक पहुंच प्रदान करना है, जिन्हें अब डिजिटल भुगतान करने के लिए केवल विदेशी मुद्रा क्रेडिट या फिर विदेशी मुद्रा कार्ड पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा। उनके पास गूगल पे सहित भारत से यूपीआई संचालित ऐप्स का उपयोग करने का विकल्प होगा। विदेश में बढ़ेगा यूपीआई का इस्तेमाल तो इसका मतलब है कि भारत के कई सारे डिजिटल भुगतान तंत्र बहुत ही आसानी से फैलेंगे अब विदेशों में भी। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ अभी।
ईरान और पाकिस्तान की कहानी और भी ज्यादा बढ़ती हुई दिख रही है। ईरान की पाकिस्तान के आतंकवादी कैंप पर मिसाइल हमले के बाद दोनों देशों में तनाव चरम पर है। इस बीच पाकिस्तान ने बौखलाहट में अपने राजदूत को ईरान से वापस बुला लिया है। इतना ही नहीं, पाकिस्तान ने इस्लामाबाद में मौजूद ईरानी राजदूत को भी बुलाकर विरोध पत्र सौंप दिया है। पाकिस्तान के विदेश कार्यालय ने बुधवार को कहा कि उसने ईरान से अपने राजदूत को वापस बुलाने का फैसला किया है। ये फैसला ईरान के पाकिस्तानी हवाई क्षेत्र के अकारण उल्लंघन के बाद लिया गया है। इसके बाद से ही दोनों देशों के बीच चल रही योजनाबद्ध सभी उच्च स्तरीय यात्राओं को भी निलंबित कर दिया गया है। ईरान ने कहा कि उसने पाकिस्तानी इलाके में जैश अदल आतंकी समूह के ठिकानों को मिसाइल और ड्रोन से निशाना बनाया। हालाँकि पाकिस्तान ने दावा किया कि ईरान के हमलों के कारण दो मासूम बच्चों की मौत हो गई, तीन लड़कियाँ घायल हो गई। पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय ने उस घटना स्थल का उल्लेख नहीं किया जहाँ ईरान ने हमला किया है। हालाँकि ईरान की सरकारी मीडिया ने कहा कि हमला बलूचिस्तान के सीमावर्ती शहर पंजगुर में हुआ है। ईरान की अर्ध आधिकारिक समाचार एजेंसी ने कहा कि इस ऑपरेशन का केंद्र बिंदु बलूचिस्तान में कोह सब्ज हरा पहाड़ के नाम से जाना जाने वाला क्षेत्र है। कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में जैश अदल आतंकवादी समूह के दो प्रमुख गढ़ों को मिसाइल और ड्रोन हमलों से निशाना बनाकर सफलतापूर्वक बर्बाद कर दिया गया है। पाकिस्तान के कई बड़े अधिकारी कह रहे हैं कि उन्हें इसके बारे में कुछ ज्यादा जानकारी नहीं है और हमले से कुछ घंटे पहले ही कार्यवाहक प्रधानमंत्री अनवारुल हक काकर मिले थे ईरानी विदेश मंत्री से। आपको बता दें, मामला इतना बढ़ गया है कि ईरानी राजदूत इस वक्त ईरान में है, उन्हें भी वापस लेने को तैयार नहीं है पाकिस्तान। दरअसल पाकिस्तान के अंदर ना अपनी ही जनता बहुत सारे सवाल कर रही है, अपनी ही जनता ये कह रही है कि आप कोई एक्शन नहीं ले रहे हो तो पाकिस्तान को कहीं ना कहीं दबाव में आना पड़ रहा है। पर इन सब के बीच में ना सबसे बड़ी बात क्या हो गई है, सबसे बड़ी बात ये हो गई है कि पाकिस्तान ने चाइना को फोन मिलाया, हाँ जी सरकार देखो हमारे घर में इस तरीके के हमले हो गए और आप हमारी कोई मदद करो, तो क्या आए मदद करने के लिए? स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, चाइना ने पाकिस्तान और ईरान दोनों को कहा है भैया ठंड रखो, गर्मी कम दिखाओ, लड़ो वड़ो मत, और ये सलाह मशवरा देकर मामले को निपटा दिया है। अब इसका मतलब समझिए, इसका सबसे बड़ा मतलब है कि ईरान के एयर स्ट्राइक के बाद जो पाकिस्तान चाइना को देख रहा था, क्योंकि चाइना के कई सारे प्रोजेक्ट हैं बलूचिस्तान के इलाकों में, वहां पर चाइना ईरान के पक्ष में जाता हुआ दिख रहा है। इस लड़ाई को रोकने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहा है। क्यों नहीं दिखा रहा है तो कारण समझिए, ईरान इस वक्त चाइना के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है पाकिस्तान की तुलना में। अभी पाकिस्तान को भी इसी तरीके से दुलारा पुचकारा था और पाकिस्तान को कहा था कि हम आपकी रक्षा करेंगे, ठीक वैसे ही जैसे मालदीव की संप्रभुता की रक्षा करने के कस्मे वादे चाइना खा रहा है। पर देखने को क्या मिल रहा है? देखने को ये मिल रहा है कि यहाँ चाइना अपने हाथ पैर समेटता हुआ दिख रहा है। पाकिस्तान को अपनी लड़ाई यहाँ पर खुद ही लड़नी पड़ेगी, ये भी यहाँ पर साफ होता हुआ दिख रहा है। मालदीव के लिए ये सबसे बड़ी सबक है कि किस तरीके से चाइना अपने फायदे के लिए सोचता है और अपने फायदे के अनुसार ही चलता है। अगर उसका फायदा है तो सब कुछ ठीक है और अगर फायदा नहीं है तो फिर मुसीबत रखी हुई है। और कुछ इसी रास्ते पर मालदीव भी चल रहा है। मालदीव भी यहाँ पर पाकिस्तान के रास्ते पे चलते हुए चाइना के पिछलग्गू बन रहा है और वक्त आने पर चाइना मालदीव को यूं ही छोड़ देगा, जैसे कि इस वक्त पाकिस्तान को छोड़ता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि आपको बता दें, स्क्रीन पर एक ट्वीट देख सकते हैं। सोशल मीडिया में अभी भी लड़ाई खत्म नहीं हुई है और सोशल मीडिया में एक ट्वीट आ रहा था, जिस ट्वीट पर मालदीव के किसी अकाउंट के द्वारा ये कहा गया कि पाकिस्तान हमारी मदद करने को आएगा, पर यहाँ पहले पाकिस्तान अपनी मदद कर ले तो वो बहुत बड़ी बात होगी। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।